सन 1911 में ब्रिटिश समराथ चौर्श पंचम भारत आए। उन्होंने दिल्ली दर्बार में बंगाल के विभाजन को रद्द करने की खोशना की। सन 1912 में गोपाल कृष्ण कोखले दक्षण अफ्रीका हो कराए। उन्होंने दक्षण अफ्रीका में भारतियों पर होने वाले अत्याचारों की चर्चा बड़े विस्तार से कॉंग्रिस अधिवेशन में की। इसके साथ ही उन्होंने इन अत्याचारों के खिलाफ निंदा प्रस्ताव भी पारित कराया। सन 1913 में सैन फ्रांसिसको में एक सम्मेलन आयोज़द किया गया था। जिसमें अमरीका के विभिन भागों में रहने वाले भारतियों ने भाग लिया और 15,000 डॉलर की राशी जमा की। इसी अफसर पर इंडियन एस्सूसियेशन की नीव रखी गई। और सन 1857 के गदर की स्मृति में गदर नामक पत्रिका का प्रकाशन हिंदी, उर्दू, मराथी और गुरुमुखी में शुरू हुआ। इसी गदर पत्रिका के नाम के कारण बाद में इंडियन एस्सूसियेशन का नाम गदर पार्टी हो गया। लाला हरदयाल ने इस पार्टी के लिए बहुत काम किया। वो गदर पार्टी के मंत्री चुने गए। और सोहन सिंग भाकना उसके अध्यक्ष। सन 1914 में कई महत्वपूर्ण घटनाए होई। सबसे महत्वपूर्ण घटना थी प्रथम विश्वयुद्ध का आरफ पूर। जर्मनी, फ्रांस, रूस, बेल्जियम, इटली, अमरीका, जापान आदी अनेक देश इस विश्वयुद्ध में पूर पड़े थी। इंग्लेंड भी इस युद्ध में शामिक हुआ और इस कारण युद्ध का असर भारत पर भी आया। देश के अनेक नेता इस अफसर पर ब्रिटिश शासन की मदद करने की बात कर रहे थी। दादा भाई नौरुजी मदन मोहन मालविय आदी अनेक नेताओं का कहना था कि अगर इंग्लेंड इस युद्ध में हार गया तो हम मुसीबत में पड़ जाएंगे। किन्तु दूसरी ओर ऐसे लोग भी थे जो ब्रिटिश सरकार से ये मांग कर रहे थे कि वो भारत में भी स्वतंत्रता और आत्म निर्णाय के उन्हें सिधानतों को लागू करें जिनके लिए अनेक देश युद्ध कर रहे हैं। इसी समय लोकमान ने तिलक बर्मा की मांडले जिल से छूट कर भारत वापस आए। एक आईरिश महिला एनी बिसंट ने भी इनी दिनों भारती राज़िती में प्रवेश किया। श्रीमती एनी बिसंट बड़े ही स्वतंत्र विचारों वाली महिला थी। भारत आने से पूर्व। इंगलेंड में उन्होंने रूडियों और अंध विश्वासों को तोड़ने के लिए जबरदस संखर्ष किया था। उन्होंने मज़दूरों के लिए भी आंदोलन चलाया था। और भारत तथा आर्लेंड के स्वतंत्रता आंदोलन का समर्थर किया था। 1882 में उनके जीवन में एक महत्वपून मोड आया। थियोसोफिकल सुसाइटी की संस्थापक मैडम ब्लवेच्सकी से एनेबिसंट की मुलागात हुए। और वो उसमें शामिल हो गई। मैडम ब्लवेच्सकी की मृत्यू के पाद एनेबिसंट ही थियोसोफिकल सुसाइटी की प्रमुपनी। सन 1893 में श्रीमती एनेबिसंट भारत आई। भारत के प्रती उनका प्रेम निरंतर बढ़ने लगा। भारत की धार्मिक, सामाजिक उन्नती और शिक्षा का प्रसार तथा राशनीतिक आजादी के कामों में उन्होंने गहरी दिल्चस्पी ली। सन 1916 में श्रीमती एनेबिसंट ने आईरलेंट के होम रूल आंदोलन की प्रिणा से मद्रास में होम रूल की स्थापना की। इससे प्रभावित होकर लोकमान्य तिलक ने भी अखिल भारतिये होम रूल लीक स्थापित की और जल्दी ही देश भर में इसकी शाखाएं खुल गई। होम रूल के चार प्रमुक्ष सध्धांत थे। स्वदेशी वस्तों से प्यार और उनका सम्मान्, विदेशी चीजों का पहिश्कार, राश्ठ्रिय पध्धती प्रशिक्षा का संचालन और स्वतंत्र राश्ट्र की इस आंदोलन ने ही पहली बार राश्ठ्रिय शिक्षा का नारा बुलंद किया था. ये आंदोलन इतनी तेजी से फैला कि ब्रिटिश सरकार ने इसे दवाने के लिए पूरी ताकत लगा दी और जून 1917 में श्रीमती एनिबेसंच को गिरफतार कर लिया गया जिससे आंदोलन और भराक उठा आखिर सरकार को मश्बूर होकर श्रीमती एनिबेसंच को रिहा करना पड़ा विश्व युद्ध के दौरान भारत ने ब्रजन की भारी सहायदा की थी प्रजन की सरकार में भी बार-बार घोशना की थी कि वो संसार में लोगतंत्र की रक्षा के लिए पराधीन राष्ट्रों को आत्म निर्णय का अधिकार देने के लिए युद्ध कर रहा है किन्तु श्रीमती एनिबेसिंट ने लोगों को इस भुलावे में ना आने के लिए बार-बार आगा किया उन्होंने स्वश्च कहा था भारत युद्ध के दौरान दिखाए गई राजभक्ति का इनाम नहीं मांगता वो अपनी बेटों के रक्ष और बेटियों के आंसों के बदले में स्वश्चंत्रता की किस्तों का सौदा नहीं करता वो तो एक राष्ट होने की नाते अपने अधिकार चाहता है और सामराज्य की प्रजा की विभिन जातियों के बीच नियाय की मांग करता है आपको याद रहे कि भारत क्या था आपको जानना चाहिए कि इसा के जन्म से तीन हाजार पहले भारत वानिचे और वैपार में महान था श्रीमती एनेबसंट की ऐसी ही राष्ट्री भावना से प्रेरित होकर सन 1917 में कॉंग्रेस ने उन्हें अपना अध्यक्ष चुना किन्तु जैसे जैसे विश्वयुध खत्म होने लगा होम रूल आंदोलन भी कमजोर पढ़ता गया और अन्त में खत्म हो गया किन्तु इतना निश्चित है कि भारतिय स्वतंतरता आंदोलन में राजनैतिक चेतना जगाने के लिए होम रूल आंदोलन का विशेश महत्वरहा है चापान में रहने वाले भारती कामा गाटा मारू नामक चापानी जहास पर कैनेडा स्थित प्रिटिश कुलंबिया की यात्रा पर निकले वहां उन भारतियों के साथ अत्यंत अपमान जनक वहवार किया गया इससे परेशान होकर वो लोग भारत के लिए रवाना हो गए रास्ते में बढ़ने वाले बंदरगाहों पर भी उनके साथ दुरवेवार किया गया जब वो भारत पहुँचे तो उन्हें यहां के बंदरगाहा पर उतरने की भी अनुमती नहीं दी गई आखिर किसी तरह कामा गाठा मारू जहाज हुगली बंदर कहा पर उतरा वहां से उन यात्रियों को बजबज रेलवे स्टेशन पर पहुँचाने की विवस्था की गई उनके लिए ब्रिटिश सरकार का आदेश था कि उन्हें कलकत्ता या अन्य किसी स्थान पर न रुकने दिया जाए बलके सीधे पंजाब भेजा जाए उन ठगे हुई यात्रियों ने सरकार का यहुक मानने से इनकार कर दिया इस पर पोलिस ने उन पर गोलियां चलाई जिससे दस लोग मारे गए जहाज यात्रियों के नेता गुरुदत सिंग अपने कुछ साथियों के साथ किसी तरह बचकर निकल गए इसी समय एक और महत्वपूर्ण घटना हुई ये थी दक्षण अफ्रीका से मोहंदास करमचंद गांधी का भारत आगमन गांधी जी के इस आगमन के बारे में पंडित जवाहलाल नहरू ने कहा था गांधी जी हवा के उस तेज जोंके की तरह आए जिसने हमारे लिए इस खुली हवा में सांच लेना संभा बनाया से दादभाई नौरूजी और फिरोश्या महता के मृत्यू हो जाने के कारण कॉंग्रिस की बाग डोर नरम दल के हाथों में ठीली पड़ चुकी थी यही कारण था कि लखनव अधिवेशन में अध्यक्ष श्री अंबिका चरण मजुम्दार के साथ सुरंद्र नाद बेनर्जी श्रीमती एनिपेसंट और लाला लाशपत्राय आदिनेता एक साथ मंच पर बैठे इसी समय दिलक का पुना कॉंग्रिस में प्रवेश भी हर्शोल लास के साथ स्विकार किया गया धीरे धीरे कॉंग्रेस पर लोकमान्न दिलक और उनके गरम दल का प्रभाव पढ़ने लगा दिल्ली में दिसंबर 1918 में होने वाले कॉंग्रेस के 34 वे अध्यशन के लिए यद्यपी लोकमान्न दिलक को चुना गया था किन्तु उन गांधी जी ने ये सूचा था कि पहले देश की वास्तविक स्थिती से परिचत होने के लिए उन्हें एक वर्ष शांती पूर्वक बिदाना चाहिए उन्होंने एहमदाबाद में साबर मती के तच पर आश्रम स्थापित किया बिहार में उन दिनों नीलहे गोरों द्वारा किसानों पर अत्याचार किये जा रहे थे इसकी जाच के लिए सन 1917 में गांधी जी चंपारन गए यहीं पर युवा राजिंद्र प्रसाद पहली बार उनके संपर्क में आए गांधी जी के विचारों और जीवन शैली ने युवा राजिंद्र पर इतना जबर्दस्त प्रभाव डाला कि उसे दिन से वो गांधी जी के भक्त बन गए चंपारन के जिलाधी ने आग्या जारी कि के गांधी जी तुरंत जिला छोड़कर चले जाएं किन्थू गांधी जी ने यह आदेश मानने से इनकार कर दिया इस कारन उन पर मुकतमा चलाया गया किन्तु गांधी जी की दलीलों के आगे ब्रिटिश सरकार को छुकना पड़ा और उन्हें नीले गोरों द्वारा किसानों पर किये जारे जुल्मों की जाश करवाने की अनुमती मिल गई उधर गुजरात में खेड़ा के किसान लगान देने की हालत में नहीं थे क्यूंकि उनकी फसल बरबाद हो गई थी गांधी जी ने आकर इस मामले को भी सुलझाया इससे गुजरात के किसानों में जाकृती का श्री गणेश हो गया अंग्रेजी शासन के बढ़ते हुए अत्याचार, गरीबी, बीमारी, भुकमरी और भारती सिपाहियों की सेना में जबरदस्ती भरती के कारण देश की जनता में भारी असंतोष छाग्या था ये असंतोष कहीं विद्रूह का रूप ना ले ले इसलिए ब्रिटिश शासन ने सन 1917 में जस्टिस रोलेच की अध्यक्षता में एक समिती न्यूप तकी थी इस समिती का काम ऐसे कानून बनाना था जिन से भारत में किसी भी तरह के विद्रूह को कुचला जा सके समिती के सुझावों के आधार पर फरवरी 1919 में विधान परिशत के सामने दो विध्यक रखे गए इन दोनों विध्यकों के खिलाफ देश भर में असंतोष फैल गया इसके बावजूद भी एक विध्यक परिद कर दिया गया जो रॉलिट एक्ट के नाम से मश्यूर हुआ इस अधिनियम के अंतरकत देश में आंतरिक शांती बनाये रखने की बहाने अंग्रेश सरकार जिसको चाहे जब तक चाहे बिना मुकदमा आदी चलाए जेल में बंद करके रख सकती थी सारे देश में इस कानून के खिलाफ आंदूलन छड़ गया इसे काला कानून कहा गया गांधी जी इसी समय पहली बार भारती राजनीती में खुल कर प्रटिश शासन के खिलाफ होकर सामने आए और उन्होंने जनता से अपील की कि 6 एप्रल को देश भर में हरताल की जाए रोलेट एक्ट पास करने के खिलाफ शोक दिवस मनाया जाए गांधी जी ने वोईसुराय को सपश्च लिखा था कि उनके मार्ग में हिंसा का कोई महत्व नहीं है इस सत्याग्रह अभियान का उत्देश राजनीती में क्रांतिकारी परिवर्तन और मनुष्य की नैतिक शक्ति की प्रतिश्चा करना है छे अप्रेल को सारे भारत में एक कोने से दूसरे कोने दख़र दाल हुई बंबई में समुत्र के किनारे चौपाटी पर बहुत बड़ी भीड़ी खट्टा हो गई गांधी जी उस भीड़ में थे और सरोचनी नाई जो उनके साथ थी गांधी जी की जिन पुस्तकों पर अंग्रेश सरकार ने प्रतिबंद लगाया था वो वहां खुले आम बेची गई और अंग्रेश अधिकारी परिशान खड़े देखते रहे देश के अन्य शहरों की तरह अमरिच सर में भी 6 अप्रेल 1919 को हरताल हुई दस अप्रेल को डॉक्टर सत्यपाल और डॉक्टर किचलू की गिरिफतारी के प्रती विरोध प्रदर्शित करने के लिए शान्ती पूर्ण जुलूस निकला इस पर अंग्रेश सिपाहियों ने गोली चला कर कुछ निहत्थे लोगों को मार दिया तेरह अप्रेल 1919 को जलियाँ वाला बाग में एक विशाल सभा का आयोजिन हुआ सभा का मैदान चार ओर से मकानों की उची उची दिवारों से खिरा था केवल एक सक्रा रास्ता था जिस पर बिटिश सेना के कमांडर जर्नल डायर ने फौश लगा थी जब सभा चल रही थी तो जर्नल डायर ने बिना किसी चेतावनी की सभा में आये लोगों पर अंधा धुंद गोलियां बरसाने का आदेश दिद्ला जलियाँ वाला बाग में लाशों के अंबार लग गए इस क्रूर हत्याकान के विरोध में न सिर्फ भारत का चपपा चपपा प्रभावित हुआ बलकि बिटिश पार्लिमेंट तक ही लूची थी इसके बाद तो राश्टी आंदोलन का रुखी बदल गया अंग्रेजों की न्याय प्रियता के प्रती कांधी जी तक का विश्वास उच गया और वो सहयोग से असहयोग की ओर बढ़ चले झाले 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